इसके अंदर दलोगों के सीटकाइबकोदेगने को साथ यह लेपटनाएबप्ध साथे हीटवेट् पर देखने को बनें यहां पर आप लोगों को को यहां पर आप लोगों को रबर यूज करी गई है ताकि फिस लेना इधर उदर वैसे तो फिसलता नहीं है अगर रबर लगी हुई है तो एक जिंगर पे प्लेस रहता है अब हम इस लैप्टॉप को जैसी ओन करते है सबसे सामने हमारे पास इसका डिस्पले आता है और इसका जो डिस्पले है आप लोगों को टच डिस्पले देखने को मिलती है और इसकी जो ब्रैटनेस वगएरा होगी वह 200 निट्स तक इसकी ब्रैटनेस जाएगी और इसका जो डिस्पले हैं मटिटे इसके निदर डिस्पलेइज करे यह फ्लिकर फ्री दिस्पलेइब और screen to body ratio आप लोगों को 88% देखने को मिलता है मतलब कि जो पूरी screen है उसके उपर आप लोगों को body सिर्फ 12% देखने को मिलती है बैजल काफी जादा कम है आप लोगों को नाके बराबर इसके इंदर बैजल से एकने को मिलती है और आपका जो user experience है काफी जादा इनेंस हो जाता है क्योंकि इसका screen to body ratio काफी जादा है आजकल हम जब भी laptop लेने जाते हो तो आजकल ग्रैफिक्स कार्ट बहुत जादा important हो गया है क्योंकि जब students पढ़ाई करते हैं प्रोग्रामिंग करते हैं तो वहां पर ग्रैफिक्स काफी जादा important गेम प्ले करते हैं जैसी कि अगर हम गेम खेलते हैं तो उसमें तो काफी ज ग्रैफिक कार्ड आपके laptop में होना बहुत ही जादा जरूरी है प्रमारे इस laptop में आप लोगों को इंटेल आइरेस एक्सी ग्रैफिक कार्ड देखने को मिलता है जो की काफी साथा अच्छी परफाइंस वाला ग्रैफिक कार्ड है अब कुछ लोगों के मन में अभी भी ऐसा डाउट रहता है कि वाई ये खराब हो जाते हैं बार बार कोले से